नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि नर्सिंग ऑफिसर और फार्मासिस्ट के पदों पर जो भर्तियां हैं वो जारी हो चुकी हैं, यानी कि विज्ञप्ति जारी हो चुकी है। और जो संविदा कर्मचारी हैं, चाहे किसी भी योजना में लगे हो, चाहे पीपीपी मोड पे हो, और उनके अनुभव प्रमाण पत्र को लेकर जो सर्कुलर है, जो गाइडलाइन है, वो जारी कर दी। आप देख सकते हैं, निदेशक जन स्वास्थ्य, R C H, I C, AIDS, R R C, mobile surgical unit, सीपू, समस्त प्रधानाचार्य, मेडिकल कॉलेज, परियोजना निदेशक, समस्त अधीक्षक संलग्न चिकित्सालय, राज्य क्षय रोग नियंत्रण अधिकारी, समस्त C M H O, P M O, जिला प्रजनन अधिकारी, उपनिदेशक और मुख्य सार्वजनिक विश्लेषण जन स्वास्थ्य प्रयोगशाला को पत्र लिखते हुए नर्सिंग और पैरामेडिकल भर्ती 2022 हेतु निर्धारित प्रपत्र में अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने के संबंध में दिशा निर्देश यहाँ पर जारी किए। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि दोस्तों मैं पूरी विस्तृत रूप से इसमें आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से अनुभव प्रमाण पत्र जारी करवाना है, क्या सिंपल फॉर्मेट में भी अनुभव प्रमाण पत्र चलेगा। तो, तो सबसे पहले मैं काफ़ी अभ्यर्थी जो सिंपल फॉर्मेट में अनुभव प्रमाण पत्र बनवा रहे हैं, जैसे कि प्रमाणित किया जाता है कि श्री या श्रीमान या श्रीमती ने इस हॉस्पिटल में इस पद पे कार्यरत किया, इस प्रकार का अनुभव प्रमाण पत्र कतई नहीं चलेगा। आपको ओनली और ओनली जो स्पेसिफाइड फॉर्मेट है निदेशालय द्वारा, उसी में आपको अनुभव प्रमाण पत्र जारी करवाना है। आप देख सकते हैं इन्होंने कहा कि विभाग द्वारा वर्ष 2022 में नर्सिंग और पैरामेडिकल पदों को भरे जाने हेतु जारी की जाने वाली विज्ञप्तियों के संबंध में राजस्थान चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधीनस्थ सेवा नियम उन्नीस सौ पैंसठ तथा संशोधित नियम 19 में बोनस अंक दिए जाने के उपलब्ध प्रावधानों के अंतर्गत विभाग के अधीन संचालित चिकित्सालयों की विभिन्न योजनाओं के समरूप कार्य करने के अनुभव अवधि के आधार पर अनुभव का लाभ दिया जाना है। यानी कि अगर नर्सिंग ऑफिसर के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो जो समरूप अनुभव है, आपने अगर जीएनएम या यूटीबी पे या पीपीपी मोड पे नर्सिंग ऑफिसर पे कार्यरत किया है, कार्य किया है, तो आपको अनुभव दिया जाएगा। साथ ही आप देख सकते हैं जिसके लिए अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए जाने के लिए आपको अधिकृत किया जाता है। साथ ही इन्होंने कहा है कि इन नियमों में उल्लेखित योजनाओं में संविदा, व्यक्तिगत अनुबंध, अस्थायी आधार, आवश्यक अस्थायी आधार पर कार्यरत हैं या रहे हैं, उन अभ्यर्थियों को बोनस अंक हेतु अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने के संबंध में निम्नानुसार दिशा निर्देश यहाँ पर जारी किए जाते हैं। मैं बता दूं, जो चाहे कॉन्ट्रैक्ट पे हो, व्यक्तिगत अनुबंध पे हो, टेम्परेरी बेसिस पे हो या यूटीबी पे हो, उन कार्मिकों के संबंध में आपको अगर अनुभव प्रमाण पत्र जारी किया जाना है तो आप देख सकते हैं करीब यहाँ पर तेरह जो डायरेक्शन है वो एसीएस पृथ्वीराज मेडिकल डिपार्टमेंट द्वारा जारी किए गए हैं। सबसे पहला जो यहाँ पर डायरेक्शन है कि विज्ञप्ति जारी होने की दिनांक से विज्ञापित पद के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तक जारी किए गए अनुभव प्रमाण पत्र ही मान्य होंगे। यानी कि जो अनुभव प्रमाण पत्र है विज्ञप्ति जारी होने के बाद में और यहाँ पर अंतिम तिथि है उससे पहले जारी किया हुआ होना चाहिए, वो ही अनुभव प्रमाण पत्र मान्य है। अनुभव अवधि की गणना ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की तिथि से ठीक पूर्व की दिनांक तक ही की जाएगी। तो दोस्तों मैं बता दूं, जो विज्ञप्ति है जारी होने की से विज्ञापित पद के लिए ऑनलाइन आवेदन की जो अंतिम तिथि है उस तक अगर आपने अपना अनुभव प्रमाण पत्र बनवाया है तो वो मान्य है। साथ ही अनुभव अवधि की जो गणना है ऑनलाइन अनुभव आवेदन प्रारंभ होने की तिथि से पहले होगी, यानी कि जिस दिन ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो रहा है उससे पहले तक की का ही अनुभव यहाँ पर काउंट किया जाएगा। और अनुभव प्रमाण पत्र का जो परिशिष्ट ए है वो संलग्न है। परिशिष्ट ए में ही आपको अनुभव प्रमाण पत्र जारी करवाना है। इसके अलावा विभाग द्वारा निर्धारित प्रारूप के अतिरिक्त अन्य किसी भी प्रारूप में अनुभव प्रमाण पत्र आपने जारी करवाया है तो वो मान्य नहीं होगा, यानी कि परिशिष्ट ए का अनुभव प्रमाण पत्र ही मान्य होगा। सिंपल फॉर्मेट का जो अनुभव प्रमाण पत्र है वो मान्य नहीं होगा, चाहे आप किसी भी अधिकारी से जारी करवाए, यानी कि जो स्पेसिफाइड फॉर्मेट है वही मान्य होगा। साथ ही फार्मासिस्ट पद हेतु आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की पात्रता की जांच और दस्तावेजों के सत्यापन के लिए आवेदक को राजस्थान सरकार के मुख्यमंत्री बीपीएल जीवन रक्षा कोष, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य mission, Medicare relief society, AIDS नियंत्रण सोसाइटी, सहकारी उपभोक्ता थोक भंडार, सहकारी उपभोक्ता भंडार और अन्य सहकारी संस्थानों के अधीन सहकारी विभाग में एवं राज्य सरकार के अधीन समरूप कार्य करने की अनुभव अवधि को ध्यान में रखते हुए विभाग के अधिकृत प्राधिकारी द्वारा ही निर्धारित प्रारूप में अनुभव प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। तो दोस्तों ये था फार्मासिस्ट के लिए। अगर फार्मासिस्ट के लिए आपने इन इन जो मैंने अभी बताया इसमें काम किया है और आपने अनुभव प्रमाण पत्र जारी करवाया तब वो मान्य यहाँ पर होगा। साथ ही फार्मासिस्ट के अतिरिक्त अन्य पदों के लिए आवेदन करने की पात्रता की जो अभ्यर्थियों की जांच और दस्तावेज सत्यापन के समय आवेदक को राज्य सरकार के अधीन राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, मेडिकेयर रिलीफ सोसाइटी, मुख्यमंत्री बीपीएल जीवन रक्षा कोष, एड्स नियंत्रण सोसाइटी, पुनर्रक्षित राष्ट्रीय क्षय नियंत्रण कार्यक्रम आरएनटीसीपी, इसके अलावा झालावाड़ हॉस्पिटल, चिकित्सा महाविद्यालय सोसाइटी, एकीकृत रोग निगरानी परियोजना या राज्य आपने सीफू में काम किया है या राज्य सरकार के अधीन समरूप कार्य करने की आपको अवधि है को ध्यान में रखते हुए प्राधिकारी अधिकृत जो अधिकारी है उसी के द्वारा जारी जो अनुभव प्रमाण पत्र है वो मान्य होगा और स्पेसिफाइड फॉर्मेट में ही जारी होना चाहिए।
साथ ही इन्होंने कहा कि बिंदु दो और तीन के अनुसार राजस्थान सरकार के अधीन संचालित समस्त चिकित्सा संस्थानों, चिकित्सा स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा विभाग के अधीन संचालित योजनाओं में समरूप कार्य करने वाले संविदा, व्यक्तिगत अनुबंध, अस्थायी आधार, यूटीवी पर एमआरएस, प्लेसमेंट एजेंसी, एनजीओ, 108 एंबुलेंस, पीपीपी मोड के माध्यम से कार्यरत कार्मिकों को दी गई सेवाओं का अनुभव प्रमाण पत्र नियमानुसार अधिकृत अधिकारियों द्वारा ही जारी एवं सत्यापित करने वाले अधिकारियों द्वारा सत्यापित कर जारी करवाए किया जाए। निजी चिकित्सा संस्थानों एवं योजनाओं में कार्यरत किसी भी कार्मिक को अनुभव प्रमाण पत्र जारी नहीं किया जाएगा। यानी कि आपने संविदा व्यक्तिगत अनुबंध पे कार्य किया है, अस्थायी आधार पे किया है, यूटीवी पे किया है, एमआरएस, प्लेसमेंट एजेंसी, एनजीओ 108, पीपीपी मोड पे, तो आप अपने जो अधिकृत अधिकारी हैं उनसे ही अनुभव प्रमाण पत्र जारी करवाएँ। साथ ही सत्यापित करने वाले अधिकारियों से इसका सत्यापन भी करवाएँ, तभी वो अनुभव प्रमाण पत्र है वैलिड रहेगा। इसके अलावा किसी भी क्रम, जैसे कि कोई भी अभ्यर्थी है उसने निजी संस्थानों में काम किया तो उसको अनुभव प्रमाण पत्र जारी नहीं करना है। साथ ही आप देख सकते हैं प्लेसमेंट एजेंसी, एनजीओ, 108 एम्बुलेंस, पीपीपी मोड पर संचालित चिकित्सा संस्थानों में कार्यरत पात्र संविदा कार्मिकों के प्रमाण पत्र भी अधिकृत अधिकारियों द्वारा जारी होने चाहिए और सत्यापित करने वाले अधिकारियों द्वारा भी सत्यापित भी करवाए जाएँगे। अतः अनुभव प्रमाण पत्र जारीकर्ता अधिकारी इनके माध्यम से कार्यरत पात्र संविदा कार्मिकों का अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए जाने से संबंधित समस्त दस्तावेज रिकॉर्ड संबंधित एजेंसी एनजीओ से प्राप्त करें, इनके अनुभव जो प्रमाण पत्र है वो नियमानुसार जारी करेगा। तो आपने देखा दोस्तों, जो 108 एम्बुलेंस में काम करने वाले हैं, एनजीओ में कार्य हैं, प्लेसमेंट एजेंसी से हैं, पीपीपी मोड पे हैं, सबसे पहले उनका जो अनुभव प्रमाण पत्र है जो निर्धारित फॉर्मेट में जारी करने वाले अधिकारी द्वारा जारी करवाया जाएगा, साथ ही उसको सत्यापित भी करवाया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि विभाग द्वारा निर्धारित प्रपत्र में ही अनुभव प्रमाण पत्र जारी किया जाए। इस अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने वाले अधिकारी का नाम होगा, पद का नाम होगा, साथ ही जो उसकी मोहर है, सील है, वो स्पष्ट रूप से अनिवार्य होनी चाहिए, जिस पर कार्यालय प्रक्रिया अनुसार विधिवत रूप से डिस्पैच नंबर और डेट को भी अंकित किया जाना अनिवार्य है। यह अनुभव प्रमाण पत्र चार प्रतियों में तैयार किया जाएगा, जिसकी मुख्य प्रति अभ्यर्थी को, सेकंड प्रति संयुक्त निदेशक जोन या प्रधानाचार्य संबंधित मेडिकल कॉलेज को, थर्ड प्रति निदेशक अराजपत्रित निदेशालय के लिए जिसके, जिसे आप अपने अपने पास सुरक्षित रखी जाएगी एवं उनके द्वारा मांगे जाने पर उपलब्ध करवाई जाएगी। और चतुर्थ जो प्रति है वो कार्यालय, आपके कार्यालय में सत्यापन के उद्देश्य से सुरक्षित रखी जाएगी। तो आप देख सकते हैं जो अनुभव प्रमाण पत्र है वो यहाँ पर स्पेसिफाइड फॉर्मेट में ही जारी करना चाहिए। साथ ही अनुभव प्रमाण पत्र में जो जारी करने वाला जो अधिकारी है उसका नाम, उसका पद क्या है और इसका पदनाम क्या है और सील जो है स्पष्ट रूप से अंकित होनी चाहिए और अनुभव प्रमाण पत्र चार प्रतियों में बनाया जाना चाहिए। पहली प्रति अभ्यर्थी को दी जाएगी, दूसरी प्रति संयुक्त जोन या प्रधानाचार्य संबंधित मेडिकल कॉलेज को, थर्ड प्रति निदेशक medical education medical and health के लिए और उनके मांगे जाने पर उपलब्ध कराई जाएगी और चौथी जो प्रति है वो आपके कार्यालय के उद्देश्य से रखी जाएगी। इसके अलावा आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन के लिए अनुभव के आधार पर बोनस अंक के दावे हेतु आवेदन पत्र के साथ पात्र आवेदक को अनुभव प्रमाण पत्र संलग्न करना होगा। यदि आप अनुभव का लाभ लेना चाहते हैं, बोनस अंक लेना चाहते हैं, तो आप आवेदन के समय आपको अनुभव से संबंधित जो डिटेल्स है वो फिल करनी होगी और अनुभव प्रमाण पत्र अटैच करना होगा। इसके अलावा अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने वाले अधिकृत प्राधिकारी का यह दायित्व होगा कि संविदा, व्यक्तिगत अनुबंध, अस्थायी आधार, आवश्यक अस्थायी आधार पर कार्य करने के संबंध में उनके पदस्थापित कार्यालय या संस्थान में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करते हुए रिकॉर्ड का अवलोकन एवं विस्तृत जांच के पश्चात एवं संतुष्टि के पश्चात ही अनुभव प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। अनुभव प्रमाण पत्र जारी करते समय पूर्ण सावधानी बरती जाए। अनुभव प्रमाण पत्र में किसी भी प्रकार की त्रुटि या लापरवाही के लिए जारीकर्ता अधिकारी पूर्ण रूप से जिम्मेदार होंगे। साथ ही भविष्य में अगर रिकॉर्ड मांगा जाता है आपसे अनुभव प्रमाण पत्र का तो वो प्रोवाइड भी करवाना होगा। इसके अलावा इन्होंने कहा कि राज्य सरकार के न्यूनतम मानदेय संबंधी नियम के अनुसार यदि अनुबंध मासिक है एवं मासिक अनुबंध भुगतान दर में 26 का भाग देकर दैनिक भुगतान दर निकाली गई है तो 26 कार्य दिवस पर ही एक माह गिना जाएगा। तो आप देख सकते हैं इन्होंने कहा कि यदि जो अनुबंध है वो मासिक है एवं मासिक दर में 26 का भाग देकर दैनिक मजदूरी जो भुगतान दर है वो निकाली जाएगी तो 26 कार्य दिवस करने पर ही इस अवधि को एक माह गिना जाएगा। यानी कि 26 दिन अपन आपने काम किया तो इसको एक माह गिना जाएगा। और परिशिष्ट के बिंदु संख्या 7.8 में अंकित कार्य दिवसों की संख्या के आधार पर बोनस अंक दिए जाने के लिए अनुभव की गणना यहाँ पर की जाएगी। साथ ही अधीक्षक संलग्न चिकित्सा समूह द्वारा जारी अनुभव प्रमाण पत्र को संबंधित प्रधानाचार्य राजकीय मेडिकल कॉलेज या डेंटल कॉलेज द्वारा सत्यापित किया जाएगा। मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी पीएमओ जिला प्रजनन अधिकारी मुख्य सार्वजनिक विश्लेषण उप निदेशक औषधि प्रयोगशाला द्वारा जारी अनुभव प्रमाण पत्र को चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के संबंधित जोन के संयुक्त निदेशक द्वारा सत्यापित करवाया जाना आवश्यक है। साथ ही विभाग के अधीन राजकीय संस्थानों, विभिन्न योजनाओं में कार्य करने वाले संविदा पर कार्य करने वाले को अनुभव प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। निजी क्षेत्रीय संस्थानों को अनुभव का लाभ दे नहीं होगा। आप देख सकते हैं तेरह प्रकार के जो डायरेक्शन है एसीएस मेडिकल एंड हेल्थ द्वारा जारी किए हैं। साथ ही प्रतिलिपि दी गई है विभिन्न को आवश्यक कार्रवाई एवं सूचना। तो, तो दोस्तों ये थे जो अनुभव प्रमाण पत्र जो जारी किया जाना है नर्सिंग ऑफिसर और फार्मासिस्ट भर्ती 2022 के लिए, उनके लिए किस प्रकार से अनुभव प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा, कौन कौन से जो डायरेक्शन है वो फॉलो किए जाएंगे। अब आपको बताएंगे कि उसका फॉर्मेट क्या रहेगा अनुभव प्रमाण पत्र का। मैं बता दूं, अनुभव प्रमाण पत्र जो है परिशिष्ट ए में जारी किया जाएगा। इस परिशिष्ट के अलावा अन्य किसी भी जो फॉर्मेट है आपके पास, वो अगर उसमें अनुभव प्रमाण पत्र जारी किया है तो वो मान्य नहीं होगा। आप देख सकते हैं नर्सिंग पैरामेडिकल भर्ती 2022 हेतु आपके अधीन कार्यरत संविदा कर्मचारियों को अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए जाने हेतु प्रमाण पत्र का प्रारूप है। और ये जो प्रारूप है और ये जो आप अनुभव प्रमाण पत्र जारी करते हैं, विज्ञप्ति जारी होने की दिनांक से आवेदक की अंतिम दिनांक तक जारी किए गए अनुभव प्रमाण पत्र ही मान्य होंगे। यानी कि अगर आपने पहले अनुभव प्रमाण पत्र बना लिया तो वो वैलिड नहीं होगा। वैलिड अनुभव प्रमाण पत्र तभी होगा जब आपने विज्ञप्ति जारी होने के बाद और अंतिम तिथि से पूर्व अगर आपने बनाया है तभी वो मान्य यहाँ पर होगा। सबसे पहले कार्यालय का नाम आएगा, जिसमें सबसे पहले कार्यालय का नाम आएगा, जिस बार इसके बाद में जो डिस्पैच नंबर है, डेट आएगी। इसके अलावा आप देख सकते हैं अलग अलग पदनाम, अवधि, अनुबंध, वेतन, संस्थान या एजेंसी होने पर अनुभव प्रमाण पत्र भी अलग अलग जारी किया जाएगा। यदि आपने किसी पद पर दो महीने काम किया है, किसी पद पर एक महीने काम किया है, तो इसके लिए भी अलग अलग जो अनुभव प्रमाण पत्र वो जारी किया जाएगा। एक साथ अनुभव प्रमाण पत्र जारी नहीं किया जाएगा। इसके अलावा इस प्रकार से आएगा कि प्रमाणित किया जाता है कि श्री श्रीमती कुमारी पुत्र पुत्री श्री नीचे दर्शाए गए अनुसार इस कार्यालय के अधीन कार्यरत हैं, जिसमें अभ्यर्थी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, पिता का नाम, उपरोक्त अनुभव अवधि के दौरान कार्य संस्थान का नाम एवं स्थान आएगा, उपरोक्त अनुभव अवधि के दौरान क्या पद नाम रहेगा, उपरोक्त पद स्वीकृति के आदेश व दिनांक क्या है, योजना का नाम क्या है जिसके तहत पद स्वीकृत हुआ है, उक्त पद हेतु निर्धारित योग्यता क्या है। क्योंकि दोस्तों पूरा जो अनुभव प्रमाण पत्र है वो चेक होने के बाद ही आपको अनुभव के 10, 20 और 30 बोनस अंक मिलेंगे। इसके अलावा उपरोक्त पद पर संपादित किया गया कार्य क्या संपादित कार्य विज्ञापित पद के कार्य के समान है, यदि हाँ तो हाँ आएगा, नहीं तो नहीं। इसके अलावा अनुबंध किस प्रकार से किया है, सीधा कार्मिक से, एजेंसी के माध्यम से, यदि एजेंसी या एनजीओ के माध्यम से हो तो पद पर पद हेतु कितने कार्मिक इस एजेंसी के माध्यम से लिए हैं, इस एजेंसी और एनजीओ को दिए गए कार्य आदेश, अनुबंध क्रमांक और डेट। इसके अलावा क्या अनुबंध मासिक दर पर किया गया है या दैनिक दर पर या जॉब बेसिस पे, तो उसको चुनना है। यदि अनुबंध मासिक, दैनिक या जॉब बेसिस पे किया गया तो उसकी भुगतान दर क्या रहेगी, अनुबंध अवधि क्या रहे, यानी कि ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की ठीक पूर्व की दिनांक तक की अवधि की गणना को ही यहाँ पर शामिल किया जाएगा, यानी कि कब से कब तक काम किया है, कुल कार्य दिवस क्या है। अवधि यदि उन्होंने कहा कि अवधि निरंतर नहीं होने की स्थिति में पृथक पृथक अनुभव जो अवधि है वो यहाँ पर भरी जाएगी।
साथ ही उक्त अवधि हेतु कुल किया गया भुगतान, भुगतान दर के अनुसार कार्य दिवसों की संख्या, साथ ही इसके बाद में प्रमाणित करना है और जो जारी करने वाला जो अधिकारी है उसका नाम, पदनाम और सील आएगी। इसके अलावा जो सत्यापित करने वाला अधिकारी है उसका सत्यापन भी यहाँ पर होगा और इस प्रकार से अनुभव प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। तो दोस्तों I hope आपको अनुभव प्रमाण पत्र और बोनस से संबंधित जो डिटेल्स है वो आपको समझ में आई होगी। परिशिष्ट ए में ही आपको अनुभव प्रमाण पत्र जारी करवाना है, तभी आपको बोनस अंक का लाभ दे होगा। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना न भूलें। आपकी अपनी यूट्यूब चैनल राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों।